मीडिया इंडस्ट्री में एक ऐसा नाम जिसे हर कोई जानता है।
जन्म लिए भगवान हर हर मोदी, ले लो इनके नाम हर हर मोदी। अरे जन्म लिए भगवान हर हर मोदी, ले लो इनके नाम हर हर मोदी। मोदी जी न्यारे हैं, राष्ट्र के दुलारे हैं, जन जन के प्यारे हैं, आंखों के तारे हैं, दुनिया में सबसे बड़ा नाम हर हर मोदी। जन्म लिए भगवान हर हर मोदी, अरे जन्म लिए भगवान हर हर मोदी, ले लो इनके नाम हर हर मोदी। अरे झूठ कहोगे नाही, अरे झूठ कहोगे नाही, लूट सकोगे नाही, अरे बांट सकोगे नाही, या काट सकोगे नाही। अरे सबके अब मिलता है सम्मान हर हर मोदी, ले लो इनके नाम हर हर मोदी। अरे जन्म लिए भगवान हर हर मोदी, ले लो इनके नाम हर हर मोदी। हम जिस समाज से बिलोंग करते हैं वह समाज का आज से नहीं, पिछले मुगल शासनकाल से दमन ही होता आ रहा है। आपको हम बता सकते हैं, कह सकते हैं कि साढ़े छः सौ साल मुसलमानों ने, मुगल शासकों ने हम पर शासन किया और जो यहाँ के मूल निवासी आदिवासी, जो यहाँ के निवासी थे, जिनकी संपूर्ण धन धरती संपदा को इन लोगों ने लूटा, उन पर अत्याचार किया, इनका दमन किया, पतन किया और इन्हें दास लौड़ी गुलाम बनाकर बद से बदतर जीवन जीने के लिए विवश किया। और यह घटना रुकने का नाम नहीं लिया। हम अब कह सकते हैं कि अंग्रेज शासकों ने हमारे देश में 200 साल शासन किया और 200 शासन, 200 साल शासन काल में अंग्रेजों ने एक ही काम किया, वह यह काम किया कि आदिवासियों का ही पतन किया। अठारह सौ इकहत्तर में पहला और उन्नीस सौ चौबीस में अंतिम रूप से क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट लागू कर दिया और जरायाम पेशा अपराधी घोषित कर दिया। देखते ही गोली मार देने का आदेश जारी कर दिया।
यह घटना अंग्रेजों ने किया, इसका हमको पीड़ा नहीं है, लेकिन देश उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत अपना आज़ाद हो गया और सरदार वल्लभ भाई पटेल जी ने क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट हटाकर डीनोटिफाइड एक्ट लगाकर हमें जनजाति का दर्जा दिया। और किन्हीं कारणवश सरदार वल्लभ भाई पटेल जी का मृत्यु हो गया और मृत्यु हो जाने के बाद 1950 में पूर्व की सरकारों ने पुनः क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट के तहत हमारे लोगों को जेलों में बंद कराकर आज़ाद भारत का चुनाव कराया। आज हम माननीय मोदी जी का जन्मदिन को जन्म उत्सव के रूप में क्यों मनाया, उसके पीछे बहुत बड़ा लॉजिक है, बहुत बड़ा कारण है। उसके पीछे कारण यह है कि आज तक आदिवासियों को बांटा गया, छांटा गया, लूटा गया, पीटा गया, इनका धन धन धरती संपत्ति सब सब छीन लिया गया। उसका हमें कोई गुरेज नहीं, हमारा स्वभाव है, हमारे समाज का नीतियां हैं, नीयत है लोगों को शरण देना, संरक्षण देना, लोगों को पालना पोसना। लेकिन जिस तरीके से हमारा माननीय मोदी जी ने आदिवासियों की सुध-बुध ली है, समाज का अंतिम व्यक्ति जो अंतिम पायदान पर बैठा है, आज देश का पहले पंक्ति का व्यक्ति आज महामहिम बना। इसलिए आज हम माननीय मोदी जी का जन्मदिन जन्म उत्सव के रूप में मना रहे हैं। हम इसलिए मना रहे हैं ना भाई नरेंद्र भाई मोदी जी का जन्म उत्सव कि आठ आठ मंत्रालय केंद्र में आठ आठ मंत्रालय आदिवासियों को माननीय मोदी जी ने दिया है और माननीय मोदी जी ने जो हमको सम्मान दिया है वो सम्मान आज के पिछले लगभग हजार साल पहले आदिवासियों को सम्मान नहीं मिला। आज मोदी जी मोड़ घांची से आते हैं, लोग बताते हैं कि वो कलवार समाज से भी बिलोंग करते हैं, कलवार जाति। तो हम कह सकते हैं कि अति पिछड़ी की पिछड़े समाज का जो उत्पत्ति हुआ है ये इन्हीं जनजातियों से उत्पत्ति हुआ है। इन्हीं जनजातियों को डरा धमका कर, मारा पीट, मार पीट कर इनसे तमाम तरीके के योजनाबद्ध तरीके से इनको अति पिछड़ा नाम से जाना गया, दर्जा दिया गया। हम ये कह सकते हैं अठारह सौ इक्यानवे कहारों के वर्गीकरण में कुल सत्रह जातियां हैं। उन सत्रह जातियों में बाबा साहब अंबेडकर की जाति महार भी वो कहार वर्गीकरण में है। महार पूरे देश में नहीं, पूरे विश्व में दलित नाम से जाना गया, लेकिन उन्हीं सेंसस अठारह सौ इक्यानवे में कहारों के वर्गीकरण में खरवार और तुरेया इत्यादि बाथम इन्हें जो है नाना प्रकार से आज पूरे देश में लुप्त होता जा रहा है। ये जातियां लुप्त होने के साथ साथ इनकी पहचान बाधित किया जाता है। आज आपको बता दूं, जब अंग्रेजों ने इन पर क्रिमिनल ट्राइब्स एक्ट लागू किया था, उस समय ये लोग डरे सहमे किसी के यहाँ बन्नी मजदूरी सेवा टहल पेशा का ही काम करने के लिए विवश थे। ये घर की जो घर की मजदूरी होती है, जो घरेलू नौकर कहा जाता है, उसको करने के लिए विवश थे और उन्होंने किया। आज उसी को आज की जो हमारी वर्तमान में जो जातिगत आधार पर राजनीतिक पार्टियां हैं, जो पारिवारिक आधार पर राजनीतिक पार्टियां हैं, जो वंशवाद के आधार पर राजनीतिक पार्टियां हैं, वो समाज में दुष्प्रचार कर रहे हैं और इनको बरगलाने का काम कर रहे हैं, इनको ठगने का काम कर रहे हैं, ताकि ये अपने हक हिस्सा और जो इनका अधिकार बनता वो न ले सके। और मैं कह सकता हूँ आज कहारों के नाम पर, जबकि कहार एक पेशा संबोधन नाम है, कहार एक काम है, आज उसी कहार को कहार जाति का दर्जा नाम देकर आज पूरे खरवार समाज सहित आदिवासियों का उत्पीड़न किया जाता है, उनकी पहचान बाधित किया जाता है, उनके सर्टिफिकेट नहीं बनाए जाते हैं, उनको आरक्षण में डरवाया जाता है, उनका अधिकार आज तक छीना जा रहा है। आप ये समझ लीजिए कि जितना यहाँ इस देश में आदिवासी के समूहों का शोषण हुआ है, ये समझते हैं देश के किसी भी कोने में, विश्व के किसी भी कोने में, किसी भी देशों में ऐसा नहीं हुआ होगा। हम कह सकते हैं कि आखिर आप जो इस धरती का मालिक था, जो धरती पर उत्पन्न हुआ, जिसने धरती की के साथ उत्पत्ति की हुई है, वो धरती पर कहाँ चला गया? उसे जमीन खा गई है, आसमान निकल गया। पिछले दस साल पहले भी आदिवासियों की जनगणना दस करोड़ में ही आंकी जाती थी, और आज दो हज़ार बाईस में भी आदिवासियों की जनगणना दस करोड़ में ही आंकी जाती है। आखिर ऐसा क्यों होता है? इसके पीछे कौन से कारण है? लोग कहते हैं इस इस समूह का, इस वर्ग का, इस जाति का संख्या इतनी है। हम आपको कह सकते हैं कि इसकी सारी कम्युनिटी को जोड़ दीजिए जाए, गोंड, खरवार, चेरो, बैगा, मुंडा, पथारी, पठारी, संथाली, और ये सेंसस अट्ठारह सौ के इक्यावन के सत्रह जातियों का, उसमें बाथम और खरवार जो गोंड, ये सब सारे वर्गीकरणों को एक साथ जोड़ दिया जाए तो आप बता दें कि आज ये देश की सबसे बड़ी समूह है, सबसे बड़ी जनसंख्या है। ये अकेले उत्तर प्रदेश, बिहार ही नहीं, पूरी देश की सरकारें बना सकती हैं। और माननीय मोदी जी ने इन्हीं की भावनाओं को, विचारों को, इन्हीं की समस्याओं की आवश्यकताओं को समझा और इसलिए माननीय मोदी जी ने इन्हें सम्मान दिया। इसलिए मेरा कर्तव्य बनता है कि अपने खून खून मांस डीएनए आदरणीय नरेंद्र भाई मोदी जी का जन्मदिन बनाकर जन जन तक पहुंचाएं, ताकि एक भी वोट जो है माननीय मोदी जी से विरक्त न हो, दूर न हो, एक एक वोट माननीय मोदी जी के खाते में जाए और मोदी जी इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री 2024 में भी बने। और गर जान भी जाएंगी राम के खातिर तो हमको ये एतराज नहीं, गर जान भी जाएंगे राम के खातिर, राम के खातिर, श्याम के खातिर, श्री शंकर भगवान के खातिर, गर जान भी जाएंगे राम के खातिर तो हमको एतराज नहीं। गर।
मीडिया इंडस्ट्री में एक ऐसा नाम जिसे हर कोई जानता है।